अभ्यास 7.6 कोशन नंबर 1 14,000 रुपे दी रकम उत्ते 2 साला लई 10% सलाना व्याज दी दर नर मिश्रत व्याज पता करो जे कर व्याज सलाना जोड़या जान्दा है हांजी इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे आवास ते दासदा भी इत्य सानू जो प्रेंसिबल है वो 14,000 रुपीज दे रख्या है जो समा है जो टाइम है वो है 2 years ते 10% सलाना व्याज इट मीश की जो रेट ओफ परसेंटेज है या रेट ओफ इंटरेस्ट है वो 10% है annually सलाना मीश भी annually है वो ठीक है हांजी ते इस कोशन वीच असी मिश्रत व्याज मीश कंपाउंड इंटरस्ट केलकुलेट करना है जे कर व्याज सलाना जोड़ा जानता है दी दर नाल मिश्रत व्याज पता करो सानु कंपाउंड इंटरस्ट C.I. जो है फाइंड आउट करना है हांजी प्रिंसिपल है साधे कोल 14,000 रुपीज टाइम है 2 यर्स जो रेट है ओ है 10% हांजी इसी उदारन जो है सानु दे रख है एक्जांपल बिल्कुल इसी स्टेप्स नो फोलो कर दे हो है मैं जो है उसकोशन नो सोल करांगा ठेक है हांजी इस जो है अमाउंट केलकुलेट करन दा फार्मूला है ते बंजाबी दे वीच अमाउंट नो जादा कूल राशी किया जानता है ठेक है इसनो नोट डाउन कर ले ना एजड़ा ए है इसनो अमाउंट केल जानता है हांजी अमाउंट नो कुल राशी किया जानता है जो CI है यनकी compound interest उदा जो फार्मूला होंदा है मिच्रत व्याज is equal to कुल राशी माइनस मूल धन ठेक है मूल धन जो है प्रेंसिबल नो किया जानता है हांजी अमाउंट नो देख लो मिच्रत धन भी किया जानता है इत्थे कई वार उसनों कुल राशी लिख देन देने कई वार उसनों मिच्रत धन किया जानता है ता मिच्रत व्याज यनकी CI calculate करन दा जो फार्मूला है ओ है अमाउंट माइनस प्रेंसिबल अमाउंट है मिच्रत धन और मूल धन है प्रेंसिबल हांजी इस वास्ते सब तो पहला सी अमाउंट जो है calculate करांगे एवला जो capital A होंदा है ते अमाउंट वास्ते जानों एवला जो फार्मूला है एपलाई करना पेगा साठे को प्रेंसिबल भी है रेट भी है ते टाइम भी है साठे को जो प्रेंसिबल है वो है रूपीस 14,000 ते साठा जो रेट है वो है 10% ते जो टाइम है साठे को वो जो है दो साल है हाँ जो टाइम है समा है वो दो साल ही है देखो असी अमाउंट यानि की जो मिश्रत धन है कुल राशी कैलकुलेट करना है उदे वास्ते असी अपना जो प्रेंसिबल वन प्लस रेट अपोन हंडर्ड वाला जो फार्मूला है ये अपलाई करांगे ब्रेंसिबल सानु जो है 14,000 दे रख्या है इस तो बाद जो रेट है इस अनु 10% दे रख्या है अजी अपन दे वीच हंडर्ड ते टाइम जो है उस आटिकॉल 2 यर्स है इसनो सोल कर लेने हाजी 10 दी जो 0 है और हंडर्ड दी 0 देनाल कैंसर राउट हो जाएगी साटे कोल जो है 1 प्लस 1 अपन 10 बच्चया है इस तो लसी अम लवांगे 10 ते इत्थे जो है 1 दे अपन दे वीच डिनोमिनेटर दे वीच 1 एजिम कर लेने हाँ हांजी, lcm 10 नु वन देनाल डिवाइट करांगे यह जो फर्स जो टिनोमिनेटर है उसतेures डिवाइड करांगे तो साटे कोळ 10 नहीं आएगा 10 नु असी 1 देनाल मुल्टिप्लाई करांगे था 10 प्लस 10 नू 10 दे न डिवाइड करांगे 1 1 नू 1 नल मल्टिप्लाई करांगे ता 1 इसनू note down कर लो मैं erase करना है साथे को ब्रैकिट दे वीच 11 अपोन 10 बच्चया है 10 प्लस 1 ओ 11 हो जाएगा 11 अपोन 10 जो है इस साथे को ब्रैकिट दे वीच है ते प्रैकिट दे बाहर पावर दे वीच 2 है जो की टाइम है amount is equal to principle साथे कीवन सी 14,000 ते 11 अपोन 10 इस दी पावर जो है 2 है पावर दे वीच 2 हों दा मतलब की है वी साथे कीवन जो है 11 बच्चया नो असी मल्टिप्लिकेशन जो 2 टाइमस लिख सकते है 14,000 multiplied by 11 by 10 multiplied by 11 by 10 0,0,0 cancel out हो गया 0,0,0 cancel out हो गया 14,000 नो असी 11 दे नाद 2 टाइमस multiply करना है मैं तो हनो multiplication इत्थे करके दिखा देनना जी देखो 11 नो 11 दे नाद multiply करांगे ता 121 आएगा ठीक है ते मैं जो है सिद्धा 121 नो 14 दे नाद multiply कर रहा है 11 नो 11 दे नाद multiply करके 121 आनता है ते मैं 14 दे नाद multiply कर रहा है जड़ी 0 है 140 दी ओ बाद दिविच असी नाल जो है लगा लाँगे ठीक है फोर वन दा 4 हो गया, फोर टू दा 8 हो गया ते फोर वन दा 4 हो गया इत्थे 0 लगानी है, क्रोस नहीं लगाना 11 दा 1, 12 दा 2, 11 दा 1 4 प्लस 0, 4 हो गया, 8 प्लस 1, 9 हो गया 4 प्लस 2, 6 हो गया, 1 as it is हां जी, होन 140 दी एक 0 भी जो है इत्थे लगनी है ता उसमें भी जो है लगा देने हैं जी 16,940 ठीक है यह आया है साटे कोल अमाउंट रूपीज 16,940 16,940 रूपे, यह साटा जो है अमाउंट है हां जी, इसनों नोट डाउन कर लूँ, मैं एरेस करना है जी सानु जो है, इस कोशन वीच कंपाउंड इंडरस्ट जो है, केलकुलेट करना है ते साटे कोल जो, जो रूपीज लगाना जरूरी है इत्थे नाल हां जी, 16,940 जो है, मिश्रत धन जो कुल राशी जो इंग्रिश दे विच अमाउंट आया है ते मूल धन जो है, वो साटे कोल प्रिंसिबल हैगा, असी रूपीज 14,000 हुन असी 16,940 जो जो 14,000 है, यह माइनस करांगे 0-0, 0-0, 4-0, 4, 9-0, 9, 6-4, 2, 1-1, 0 हो जाएगा साटा जो मिश्रत व्याज जो कंपाउंड इंडरस्ट आया है, वो आया है रूपीज 2,940 ठीक है, यह रूपीज 2940 भी कह सकते हैं, 2940 रूपे ठीक है, यह साटा आंसर है, C.I. means कंपाउंड इंडरस्ट मिश्रत व्याज है सेकिंड कोशन है, जी, एक जार पे दी रकम उत्ते, वी परसेंट सलाना व्याज दी दर्ते, तीन साला लई मिश्रत व्याज पता करो जे कर व्याज सलाना जोड़या जानदा है, ठीक है जी, साटे को जो प्रेंसिपल है, वो है रूपीज 1,000 ते जो रेट है, रेट ओफ इंटरस्ट, वो है वी परसेंट 20%, ते साठे को जो समा है, टाइम है, वो है तीन साल सानु जो है compound interest means मिश्रत व्याज जो है calculate करना है, 1000 रूपे जो है प्रेंसिपल है, वी परसेंट जो है रेट है, ते 3 यर्स, ये जो है टाइम है, समा है सब तो पहला आँसी amount calculate करांगे ठीक है जी principle 1 plus rate upon 100 तो ये bracket दे बाहर टाई principle साथे कुल है rupees 1000 1 plus rate सानू दे रख्या है V percent ते जो time है वो है साथे कुल three years है मेरे ख्याल तो zero cancel out हो गई two one's are two two five's are ten जी ते रुपीज 1,000 bracket दे विच assist में solve करांगे five LCM आएगा one plus sorry five आएगा इते हांजी five plus one जो power है वो दे विच three है जो की समा सानू दे रख्या से तिन साल था ठीक है हांजी bracket नो solve करके साथ कुल bracket दे अंदर six upon five आएगा इसनो note down कर लो मैं erase करना है six upon five दी पावर जो है three है जिननी पावर है उननी वार असी multiplication चे लिखांगे हांजी five नाल इसनो cancel out करांगे five two's are ten ते दो zero as it is five fours are twenty ते एक zero as it is ते five eights are forty हांजी six six 36 होंदा है 36 six 216 होंदा है six six 36 हो गया six three is 18 18 plus 3 21 हो गया ठीक है हांजी 216 हो असी eight दे नाल जो है multiply करना है just one minute हांजी 216 हो असी eight दे नाल multiply करना है eight six जा ए हो गया 48 four जो है carry हो गया carry चला गया ठीक है eight one जा eight eight plus four यह हो गया 12 one carry हो गया eight two जा 16 16 प्लस वन 17 eight six सा 48 eight प्लस four 12 वन carry eight two सा 16 16 प्लस वन 17 17 1728 1708 रुपे जो है यह साथे को अमाउंट आया है रुपीज 17 17 28 17 1708 रुपे हांजी इत्थे असी कुर राशी दी था लिखांगे 17 1708 रुपे जो मूलधन है प्रेंसिबल है और रुपीज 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 वन थाउजन सी सब्ट्रेक्शन करके देख लेना वैसे इजी है 728 रुपीज ठीक है 1708 रुपे जो है compound interest जा मिश्रत व्याद जो है बचेगा ठीक है बचेगा means की आएगा अगर 1000 रुपे नूँ वी परसेंट दे रेट दे नाल 3 यर स्वास्ते जो है मतलब इस दूपर असी compound interest calculate करना है तो जो compound interest है 3 यर स्था उपनेगा रुपीज 728 728 रुपे जो है साटा final answer है compound interest मिश्रत व्याज है नेक्स्ट अग्गे जो है देखो बहु विगल्पी प्रशन ने पहले वाला तो simple जाई है यह जो है मैं मतलब formula जो है तो हनो जो model test paper करवाया सी उस देविच वीच वीच दस्या सी वे सधारन व्याज नो calculate करना जो formula होंदा है वो हंदा है principle ते नाल आंदा है rate ते नाल multiplication जानदा है time सानू ए दो में fill करने सी option A देविच R ते S दे रख्या है option C देविच A ते T दे रख्या है option B देविच rate R ते T दे रख्या है option B ही correct है R जो है वो rate नो यानकी दर नो जो है दरसांदा है ते मतलब rate of interest नो ते जो T है वो समय नो जा means भी जो time होंदा है जिनने time वास्ते उस principle नो invest किता गया है उस नो जो है दरसांदा है सधारन व्याज is equal to principle multiplication rate multiplication time upon 100 next सधारन व्याज दा ही question है कि 2000 उत्ते 10% सलाना दर नाल एक साल दा सधारन व्याज जो है ऐसी दसना है इसी formula नो जो है ऐसी follow करांगे ज़रा देखलो जो principle है और रुपीस 2000 है ते rate of interest आर जो है वो 10% है ते जो time है वो one year है हाँ जी इसी वाले फर्मोले नो जो है उसी उस करांगे प्रिंसिबल दी थाथ यसी दिखांगे रुपीस 2000 rate है साथे कोल 10% ते जो time है वो one year है हाँ जी 100 दी जड़ी ये two zeros ने और 2000 दी टू जिरोस ने आल कैंसल आउट हो जान किया 20 नो 10 देनाल मल्टिप्लाई करांगे तर सानों मिलेगा रुपीस 200 देखो 20 नो one देनाल मल्टिप्लाई करांगे 10 दे तर 20 आ जाएगा ते नाल 10 दी 0 जो है मैं तो नों समझाया हो है अभी वो नाल जो है लग जान दी है तो रुपीस 200 जो है साठे कोल सधारन व्याज आया है इस दे उपर जी ओप्शन बी जो है वो करेक्ट है रुपीस 2000 उत्ते 10 परसंट सलाना दर नाल एक साल दा सधारन व्याज 200 रुपे होएगा नेक्स जी थर्ड एदेविचन सानों जो फर्मूला होंदा है मिश्रत व्याज वाला वो जो है मतलब इत्थे लगा के दिहाना है मतलब मैंनू थोड़ा जा मिस्टेक लाग रही है ए माइनस दा साइन है या इक्वल टू दा है प्रोपरली नजर नहीं आ रहा है वैसे मैं तो हनू दास देना है जो एग्जेक्ट जो फर्मूला है वो एवला है एवला मिश्टव्याज CI यानिकी कंपाउंड इटरस्ट इक्वल होंता है कुल राशी कुल राशी नो मिश्टव धन भी क्या जानता है ते अमाउंट भी क्या जानता है माइनस मूलधन मूलधन की है प्रेंसिपल है यह वाला जो है फार्मूला है उस फार्मूला दे अकोडिंग चलिये ता इत्थे ओप्शन डी जो है मूलधन जो है आना चाहिदा है ठेक है? मूलधन इस तो बाद है जी जदो व्याज सलाना जोड़ा जानदा है ता मिश्रत धन पता करन लई सही सुत्तर चुनो अचे दो कोशन किते ने मिश्रत धन नो कैलकूलेट करन दे ता ए वाला जो है जो प्रेंसिपल जो है बाहर है ब्रैकिट दे जो पी है तो ब्रैकिट दे अंदर वन प्लस रेड जो आर होंदा है और रेट ओफ इंटरस्ट नो शोव करता है अपोन दे विश हंड्रड है ते ब्रैकिट दे बाहर जो है ट है ट जो है वो टाइम पिरियड है ठीक है तो प्रिंसिपल 1 प्लस रेट अपोन 100 अपोन 1 प्लस रेट अपोन 100 ते ब्रैकिट दे बाहर जो है वो टाइम पीरियड है ठीक है टाइम पीरियड जी कौशन नमबर 5 है जी यानि कि इस दा जो पार्ट नमबर 5 है सधारन व्याज SI अते मिश्रत व्याज CI लई एक साल तो ज़्यादा समय दी स्थेती वीच देखो जो जो उप्शन A और B है एक दोमे ही सेम ही नजर आरे ने देखो दोमा दे बीच अगर तुसी त्यान दे नाल देखोगे तो जो ए C I है ना इससे दितरफ जो है ए एरो दा साइन जो है इनने मतलब ओपन रख्या हुया है तो option A और option B दो में ही same option ने कोई इनर दे बीच डिफरेंस नहीं है दो में options दे बीच अगर तुसी देखोगे ना मैं देखाना दो आनो देखो C I दी तरफ जो ए एरो वाला साइन है दो में options दे बीच C I दी तरफ एरो वाला साइन सेम डिरेक्शन दे रीच है ओपन हो रहा है वैसे दो में ही option A और option B जो है उपरेक्ट ने पर इननने मतलब जो answer दितता हुया है option B जो है compound interest is greater than the simple interest वैसे option A भी जो है यही कह रहे है वी simple interest जो है वो less होंदा है than the compound interest ठेक है तो दो में ही options सही ने परिना ने option B जो है वो correct जो है मतलब इच्छे जो है answer दे रख्या है जे किसे नों कोई question नहीं समझाया है ता मैंनो comment देवीच जो है जरूर दास देना